हमारे पास अभी कोई रास्ता नहीं बचा है अपने परिवार के सुरक्षा के लिए। हमें ये लोग चाहते हैं कि हम क्रिमिनल बन जाएं या कोई गलत कदम उठाएं।
शोषण और उत्पीड़न यही अपराध को जन्म देते हैं। जी हाँ, ये तस्वीरें हैं मैरवा के सेवतापुर के, जहां पर धीरज सिंह नामक एक युवक जो अपने पड़ोसियों द्वारा अपने वर्षों पुराना रास्ता बंद किए जाने को लेकर मैरवा थाने में आवेदन दिया है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
आप ही चुप रहिए, अभी बोल रहा है, आप बीच में क्या लिए बोल रहे हैं? वो बोल रहा है तो आप चुप रहिए।
तो सर हमारे साथ न्याय किया जाए। ये 10 साल से मैं इसके लिए लड़ रहा था, ये भी बंद कर दिया गया।
ये कितना दिन से बंद
सर ये जब से हमारा घर बना सर, ये चालू था।
ये कितना दिन से बंद है?
अरे किधर से घर बनाए हो पहले बताओ, सामान कहाँ से गिरा के बनाए हो?
अरे आप पूछ रहे हैं, आप ही पूछ लीजिए। कह रहे हैं कि आप चुप रहिए, समझ में नहीं आ रहा है।
ठीक है।
पीड़ित धीरज का कहना है कि उसके पड़ोसी ब्रिज बिहारी सिंह, विक्की सिंह तथा मुन्ना सिंह ने बांस बल्ली तथा ईंट लगाकर उसके पुश्तैनी रास्ते को वर्षों से बंद कर दिया है। जब वह उन्हें ऐसा करने से रोकने गया तो ये लोग लाठी डंडे से लैस होकर उसके साथ मारपीट पर उतारू हो गए। कई बार पुलिस प्रशासन से गुहार लगाने के बाद भी आज तक युवक को इंसाफ नहीं मिला है। आपको बता दें कि अपनी लाइसेंसी बंदूक से परिवार के सदस्यों को जान से मारने की धमकी भी देने लगे। पीड़ित ने इन्हें दबंग बताते हुए किसी अप्रिय घटना की आशंका जताई है। उसने पुलिस से मामले की जांच कर उचित कार्रवाई करने की गुहार लगाई है। वहीं पीड़ित धीरज ने कहा कि अगर पुलिस प्रशासन या कोई अन्य व्यक्ति उनकी बातें नहीं सुनता है तो वह अपराधी बनने पर मजबूर है, क्योंकि उन्हें धमकी दी जा रही है, परेशान किया जा रहा है, उनका घर से निकलना तक मुश्किल कर दिया गया है। अब देखना ये होगा कि शासन प्रशासन युवक की गुहार सुनता है या नहीं।
ये कहना चाहूँगा कि वो हमारा घर है, ठीक है, जो हमारे पुश्तैनी ज़मीन में बना हुआ है, जिसके जहाँ पे हमारे पूरे परिवार के साथ हम लोग रहते हैं और हमारे ही गांव के लोग हैं, जैसे ब्रिज बिहारी सिंह हो गए, मुन्ना सिंह, विक्की सिंह और उनके 15 से 20 समर्थक जो हमेशा हथियार लेके, हथियार लहराते रहते हैं, हथियार लेके आते हैं और एक दिन आए और हमारे घर के रास्ता को जो हमारे यहाँ के ही पुलिस प्रशासन के द्वारा हमारे ही ज़मीन में दिया गया था, उसको क्या किए कि बंद कर दिए। और जब हम लोग उनको मना करने गए तो वो लोग हमारे ऊपर हथियार तान दिए, जिससे हम हमारे घर के लोग काफ़ी दहशत में हैं। और हम उतनी आज 8 दिन हो गया, मैंने पुलिस थाना अध्यक्ष से मैरवा शिकायत किया, उन्होंने कुछ निर्णय नहीं निकला। पुलिस पार्टी आई थी और क्या हुआ कि वो रिटर्न चली गई, ठीक है।
और फिर क्या हुआ कि उनके जो समर्थक लोग हैं वो हमारे घर के सामने मुंह करके पेशाब करते हैं, प्लस वहाँ क्या करते हैं कि गाली गलौज आए दिन करते रहते हैं, जिससे हमारे फैमिली के सभी लोग काफ़ी दहशत में हैं।
ग्राम पंचायत और कोर्ट कचहरी से जो फैसला है वो किसके पक्ष में आया है?
वो सब हमारे पक्ष में आया है, जिसका पूरा साक्ष्य और कागज़ पत्तर भी हमारे पास अवेलेबल है। और वो ये ज़मीन तुम्हारा है, ये घर तुम्हारा है, लेकिन या तो ये तुम हमारे हाथ से बेच दो, नहीं तो इसको छोड़ के तुम लोग चले जाओ दूसरी जगह।
एक तरह से आप लोगों पर दबाव बनाया जा रहा है कि आप लोग यहाँ से हट जाओ।
जी, हमारे ऊपर पूर्ण रूप से दबाव बनाया जा रहा है, हमारे गांव के लोग के द्वारा दबाव बनाया जा रहा है।
क्या अन्य लोग भी उनका सहयोग कर रहे हैं?
जी हाँ, उनके सहयोग कर रहे हैं। ये सब लोग हमें धमका रहे हैं, हमारे फैमिली वालों को धमका रहे हैं। आज 8 दिन से मैं कैद जैसा फील कर रहा हूँ, जेल जैसा। लेकिन हम शासन प्रशासन या हर लोग के द्वारा हर लोगों से मिल रहा हूँ, जिसमें मैं अपने यहाँ के मुखिया, सरपंच, सदस्य, जिला पार्षद, एमएलए तक से मैंने मिला और अपना सब कागज़ पत्र दिखाया, थाना अध्यक्ष को दिखाया, सीओ को भेजा। मैं मिला और अपना सब कागज़ पत्र दिखाया, थाना अध्यक्ष को दिखाया, सीओ को भेजा। मैं अपने यहाँ के आईजी, डीआईजी साहब को भेजा, मनु महाराज जी को, यहाँ के एसपी और डीएम को सबको भेजा व्हाट्सएप के माध्यम से, लेकिन कोई अभी तक सुनवाई नहीं हुई और ना ही कोई आया। यहाँ संतोष सिंह जी आए थे, जो एएसआई हैं मैरवा के, वो आए और गाड़ी से उतरे, फिर गाड़ी में बैठ गए, मतलब कुछ किए ही नहीं। बोल रहे हैं कि ये आपका मैटर हमारे बस का नहीं है, आप जहाँ जाना हो जाओ।
शासन प्रशासन क्या लग रहा है आपका सहयोग नहीं करके उन लोगों का सहयोग कर रहा है?
जी, क्योंकि उनके पास पैसा है और वो पैसे के दम पे उनका ही सब समर्थन कर रहे हैं, हमारे साथ कोई खड़ा नहीं है। आज हम अकेले हैं, मजबूर हैं और लास्ट में हम हार गए हैं, वही करेंगे।
क्या लगता है अगर इंसाफ नहीं मिलता है तो आप हर जगह घूम चुके हैं, तो फिर आपका अगला कदम क्या होगा? क्या कुछ लोग सबसे बहुत लोगों से मदद मांग चुके हैं,
जी, हमने चैनल के माध्यम से या अदर प्रेस के माध्यम से हमने बहुत लोगों से मदद मांगा है, ठीक है, लेकिन कोई हमारा समर्थन सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो लास्ट में हम क्या करेंगे, हार गए हैं, अब हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, ये समाज के प्रति हथियार उठाएंगे।
मतलब आपको गलत मुद्दे पर भड़काना चाहते हैं वो लोग।
जी, क्योंकि हमारी फैमिली जो है, मैं एक पढ़ा लिखा आदमी हूँ और हमारी फैमिली है, तो हमारे फैमिली ही हमारे लिए सब कुछ है, हमारा देश, हमारा गांव, हमारा समाज। जब वही चैन से नहीं रहेंगे तो हम जी के क्या करेंगे।
क्या मांग करेंगे प्रशासन से और एसपी सिवान एसपीडीएम से?
मैं उन सब अधिकारी जो बिहार में हैं और बिहार गवर्नमेंट से भी ये मांग करेंगे, यहाँ के सांसद से भी मांग करेंगे कि आप लोग हमारा सपोर्ट करें और हमारे ज़मीन के, हमारे जो घर के सामने जो ईंट और बांस रखा हुआ हटाएं उसको और इस पे कड़ा कदम लें और वो जो लोग हैं जो समाज में कुप्रथा फैला रहे हैं उनके विरुद्ध कोई एक्शन हो।
नाम बताइए।
उनका नाम, मेरा नाम धीरज कुमार सिंह है। मेरे पिताजी का नाम तेज बहादुर सिंह है। मैं सेवतापुर का रहने वाला हूँ।
देखिए सर, ऐसा है कि ये जो मामला चल रहा है बहुत दिनों से चल रहा है, 8-10 वर्ष से चल रहा है। शुरू से वो अगला को परेशान किया जा रहा है। कागज पत्र सब उसका है, है ना, उसमें कोई त्रुटि नहीं है उनके कागज में। हर जगह कागज पत्र लेके जा रहे हैं, आ रहे हैं, उस पर हर माने प्रयास कर रहे हैं कि मतलब हमारा कुछ यहाँ हो नहीं गलत, यहाँ कोई भी मतलब कि न हो। यहाँ पुलिस प्रशासन हर महकमा से वो प्रयास कर रहा है कि मतलब कि जो हो सही सलामत हो, कोई अदर मतलब नुकसान ना हो किसी को, है ना।
लेकिन प्रशासन सहयोग नहीं कर।
प्रशासन सहयोग नहीं कर रहा है।
जो कागज है, अपने ग्राम पंचायत में शायद आवेदन किया था, उसके बाद कोर्ट में भी गए थे, इनका क्या नतीजा निकला?
जी जी जी। ये ग्राम कचहरी में भी गए, वहाँ से भी लिख के मिला जहाँ इनका ज़मीन है। ये 44 किए उस ज़मीन पे, वो भी खारिज हुआ। फिर जा कर के अथी किए, सिविल कोर्ट गए, सिविल कोर्ट में दो दो बार अपील किए, दोनों मान के अथी हार गए वो, है ना। वैसा आदमी देखा है, सुना है, जानता है कि हाँ ऐसे कागज़ पत्र है उसका, लेकिन आज तक वो लोग बराबर इनको परेशान करते रहते हैं, परेशान करते रहते हैं। थोड़ा सा भी अगर दिल में, थोड़ा सा भी किसी के दिल में अगर मानवता है तो इसको अमल करना चाहिए ये क्या हो रहा है समाज में।
क्या लगता है कि जो यहाँ का स्थानीय प्रशासन, जनप्रतिनिधि कोई भी नहीं सुन रहा है, क्योंकि सभी लोगों के पास आप जा चुके हैं आप लोग।
हाँ हाँ, सब जगह जा चुके हैं। ये मेरे पटदार है, जिस तरह ये पटदार है उसी तरह वो भी पटदार है, लेकिन आदमी सब देख रहा है, कुछ बोलने के लिए कोई राजी नहीं हो रहा है उनके खिलाफ।
ऐसा लगता है कि
बहुत पैसे वाले लोग हैं, सोर्स पैरवी वाले लोग हैं, हम तो यही जानते हैं।
लोगों को डरा धमका रहे हैं सर।
लोगों को डरा धमका करके किसी तरह मतलब ऐसे दबा के रखे हैं जो कोई बोलने के लिए भी राजी नहीं है।
क्या मांग करेंगे प्रशासन
हम तो प्रशासन से यही मांग करेंगे जो सही सलामत ठीक से मतलब कि कागज पत्तर जो भी है उसको देखते हुए उस रास्ता को खाली करा दिया जाए, ताकि वहाँ कोई भी विवाद होने से बच जाए।
से? आप बताइए।
हमारा नाम सुजीत कुमार सिंह है।